नमस्कार, मेरा नाम आलोक है। आप देख रहे हैं बिहार के सबसे बड़े YouTube news channel Live Cities को। बिहार विधानमंडल में आज Budget पेश होगा। बिहार के वृद्धि के लिए क्या कुछ कर रही है सरकार, बिहार के विकास दर के लिए क्या कुछ कर रही है सरकार, जो बिहार के विकास दर में वृद्धि हो रही है, ऐसा दावा किया जा रहा है कि बिहार का जो विकास दर है वो देश के विकास दर से भी ज़्यादा है। लेकिन आइए हम समझते हैं इस रिपोर्ट में आज बिहार विधानमंडल में जो Budget पेश होगा, बिहार के उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी जब ये Budget पेश करेंगे तो क्या कुछ खास होने जा रहा है इस पहली बार Budget में। आज Budget सत्र में एक दशमलव नब्बे लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा का Budget पास किया जाएगा। बिहार विधानमंडल में मंगलवार को वित्तीय वर्ष 2019-20 का लेखानुदान के रूप में पेश होने वाला राज्य का Budget एक लाख इक्यानवे हज़ार करोड़ रुपए से थोड़ा ज़्यादा का होगा। पहली बार एक लाख करोड़ से अधिक की राशि स्कीमों के लिए तो करीब इक्यानवे हज़ार करोड़ रुपए स्थापना एवं सरकार की प्रतिबद्ध देनदारियों के लिए होगी। निर्वाचन, गृह और आपदा प्रबंधन मद की पूरी राशि का प्रस्ताव होगा। बाकी विभागों के चार माह के खर्च के लिए 15 फरवरी को विनियोग विधेयक पेश होगा। स्कीम मद की वृद्धि में दूसरे स्थान पर नगर विकास विभाग रहेगा। आवंटन में मामूली वृद्धि के साथ इस बार भी स्कीम मद में शिक्षा विभाग की हिस्सेदारी 20 प्रतिशत से अधिक हो सकती है। 2018-19 का Budget एक लाख छिहत्तर हज़ार नौ सौ नब्बे करोड़ का था। Budget के कोर फोकस एरिया में इस बार कोई खास बदलाव नहीं होगा। सूत्रों की माने तो हर बार की तरह Budget के केंद्र में सामाजिक क्षेत्र व मानव संसाधन विकास ही है। विभागों के आवंटन के हिसाब से आंका जाए तो सर्वाधिक वृद्धि की उम्मीद करीब 1400 करोड़ स्वास्थ्य विभाग की स्कीमों के लिए है। तो देखा आपने इस रिपोर्ट में इस बार बिहार विधानमंडल में जो Budget पेश होने जा रहा है उसमें बिहार के लिए क्या कुछ है, बिहार के गरीबों को कितना इससे फायदा होता है, ये तो खैर जब Budget पेश कर रहे होंगे सुशील कुमार मोदी तो वो विस्तार से बताएंगे। उन खबरों से भी Live Cities जरूर आपको जोड़ रखेगा। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें ताकि हर छोटी बड़ी खबरों के साथ हम आपको रूबरू करा सकें। सबसे पहले धन्यवाद।